अनुपमा की पूरी जीवन कहानी अनुपमा स्टार प्लस का एक लोग प्रिय टेलिविजन धारावाहिक है, जिसमें मुख्य भूमिका रुपाली गांगुली निभाती हैं। यह कहानी एक सामान्य भारतिय महिला की जिन्दगी के उतार चड़ाव को दर्शाती है, जो पारिवारिक जिम्मेदारियों और व्यक्तिगत सपनों के बीच संधर्श करती है। शुरुवाती जीवन और विवाह अनुक्मा की कहानी एक मध्यवर्गिय परिवार से शुरू होती है। वह एक महनती और दयालू महिला है, जो अपने परिवार को सर्वोपरी रखती है। उसकी शादी अनुच कपाडिया से होती है, जो एक धनी और प्रभावशाली व्यवसाई है। विवाह के बाद अनुक्मा अपने सपनों को पीछे छोड़कर अपने पती और बच्चों के लिए समर्पित हो जाती है, जीवन में चुनौतिया। अनुक्मा की जिंदगी तब एक मोड लेती है, जब उसे पता चलता है कि उसका बेटा, तोशु एक गलत रास्ते पर चल रहा है। वह अपने बेटे को सही राह पर लाने के लिए कड़ी महंत करती है, लेकिन परिवार के अन्य सदस्य उसके प्रयासों का समर्थन नहीं करते। इसके साथ ही अनुक्मा को अपने पती की उपेक्षा और बेरुखी का भी सामना करना पड़ता है। स्वतंतरता की खोज इन चुनोतियों के बावजूद अनुक्मा अपने आत्म विश्वास को नहीं खोती। वह अपने सपनों को फिर से जगाती है और खाना पकाने के अपने शौक को एक व्यवसाय में बदलने का फैसला करती है। इस दौरान वह अपने पती के एक दोस्त वनराज शाह की मदद लेती है जो एक कुशल शेफ है। नई शुरूआत अनुक्मा के व्यवसाय में सफलता मिलती है और वह एक स्वतंत्र महिला के रूप में उभरती है। हालांकि उसकी सफलता से उसके परिवार के कुछ सदस्यों को जलन होती है और वे उसकी खुशी में बाधा डालने की कोशिश करते हैं। प्यार और दोस्ती अनुक्मा की जिन्दगी में एक नया मोर तब आता है जब वह अनुझ कपाडिया के भाई देव पाठक के करीब आती है। दोनों के बीच एक मजबूत दोस्ती और समझदारी का रिष्टा बन जाता है। चुनोतिया जारी अनुक्मा के जीवन में चुनोतिया जारी रहती है। उसे अपने बच्चों के वैवाहिक जीवन से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। साथ ही अपने परिवार के सदस्यों के बीच के मतभेदों को सुलजाने की कोशिश करती रहती है। अंत में अनुकमा एक मजबूत और स्वतंत्र महिला के रूप में उभरती है, जो अपने परिवार और दोस्तों के लिए हमेशा खड़ी रहती है। उसकी कहानी प्रेणादायक है और दर्शकों को जीवन की चुनोतियों का सामना करने की ताकत देती है। नोट यहां अनुकमा धारावाहिक की एक संग्षिप्ट जानकारी है। कहानी में कई अन्यपात्र और घटनाए हैं जिन्हें विस्तार से बताया जा सकता है। क्या आप अनुकमा के किसी विशेश प्लॉक या किरदार के बारे में अधिक जानना चाहते हैं।